लाली बकरी सूखी घास खाने से मना करती है तो बच्ची मुन्नी अपनी दादी दुलारी को बुलाती है। मुन्नी कहती है,
दादी दादी देखो लाली सूखी घास खाने से मना कर रही है।
क्यों री लाली, हरी घास चाहिए तुझे? तनिक ठहर, मैं सूखी घास को अभी ताजी हरी घास में बदल देती हूँ। यह कहकर दुलारी बकरी की आंखों पर हरे रंग की ऐनक चढ़ा देती है और फिर आंखों पर ऐनक चढ़ते ही लाली को सब हरा हरा दिखने लगता है। उसे सूखी घास भी ताजी हरी हरी घास नजर आने लगती है और वह बड़े चाव से घास खाने लगती है। यह देख मुन्नी खिलखिलाकर हंसने लगती है।
आप तो बुद्धिमान की नानी निकली दादी।
अरे बुद्धि की मत पूछ, बुद्धि में तो तेरी दादी पहलवानों से भी बढ़कर है।
<laughs> पहलवानों से नहीं दादी, विद्वानों से।
हाँ हाँ, वही तो मैं भी कहना चाहती थी, पर कमबख्त जबान फिसल गई। दुलारी को लाली के साथ यह खेल करते देख परिवार में भी सबकी हंसी छूट जाती है और बेटा अशोक कहता है,
देखो, अम्मा ने लाली को कैसे बेवकूफ बना दिया।
यह सुनकर बहू मीना कहती है,
ये तो बकरी है, अम्मा जी तो चाहे जिसे बेवकूफ बना दे। क्यों अम्मा जी, मैं सही बोली ना?
तू चुप कर बहू, ज्यादा चटर पटर की तो मैं तेरा मुंह तोड़ दूंगी, समझी? पति महेश को दुलारी की यह बात बुरी लगी तो वह बोला,
ओहो भाग्यवान, अरे बहू ने मजाक ही तो किया है, फिर इतना काहे बिगड़ती हो?
मैं क्या कोई मशीन हूं जी जो बिगड़ जाऊंगी? कान खोलकर सुन लो तुम और तुम्हारी बहू दोनों, मेरे सामने जबान लंबी की तो कैंची से कतर दूंगी। हाँ। सास बहू में आए दिन किसी न किसी बात को लेकर ऐसे ही ठनती रहती थी। पहले तो वे किसी बात को लेकर झगड़ने लगती और फिर कुछ देर बाद खुद ही मान जाती। यही सोचकर महेश कहता है,
मैं तो यही कहूंगा भाग्यवान कि बहू से मिलजुल कर रहा करो, कहीं बुढ़ापे में पछताना ना पड़े तुम्हें।
पछताए मेरी जूती, आप ठंड करो जी। कुछ दिन बाद महेश शहर जाता है और उसके साथ एक दुर्घटना घट जाती है। उस दुर्घटना में महेश की मौत हो जाती है। उसकी मौत से दुलारी को गहरी चोट पहुंचती है। दुलारी महेश की फोटो को देखते हुए कहती है, क्यों जी, सात फेरे लेकर भी साथ छोड़ गए। अपने साथ ले जाते तो क्या मैं वहां आपके सिर पर बैठती? दिन रात सेवा ही तो करती आपकी।
महेश के मरने के बाद दुलारी का मन बस लाली में ही लगा रहता था। वह लाली से तरह तरह की बातें करती और समय बिताती। दुलारी अपनी बकरी से कहती है, सुन रही लाली, वो बुढ़ऊ तो चल बसा, अब रह गई मैं और तू, अब क्या कहूं उसकी। थोड़ा अकड़ू था पर मेरे घूरने भर से बम्बू सा सीधा हो जाता था। हाँ। मगर उसकी मौत के बाद मीना को दुलारी फूटी आंख नहीं सुहाती और इसीलिए एक दिन वह अशोक से कहती है,
सुनो जी, आपकी माँ बैठकर गप गप खाए और मैं सारा दिन बैल की तरह काम में जुटी रहूं, मुझसे नहीं हो सकता। हाँ।
मीना, पर हम माँ से अलग भी तो नहीं रह सकते ना।
नहीं रह सकते तो मैं चली अपने मायके, अब तुम ही उन्हें रोज छप्पन भोग बनाकर खिलाना। हाँ।
दुलारी मीना को यह कहते सुन लेती है और यह सुनकर उसे बहुत दुख होता है। साथ ही उसे अशोक और मुन्नी की चिंता भी होने लगती है। इसीलिए वह मन ही मन उनसे अलग रहने का फैसला कर लेती है। यूं हठी बैल की तरह रोज रोज सींग क्यों मारती हो बहू? अगर मैं बोझ ही बन गई हूं तो मुझसे अलग रह लो।
मैं तो रह लूं, पर इनका क्या करूं जो अब भी तुम्हारी गोद से चिपक कर रहना चाहते हैं। हाँ।
अब चुप करो बहू, आज से सब तुम्हारा, मैं तो बस लाली के सहारे अपना गुजारा कर लूंगी। हाँ। यह कहकर दुलारी उनसे अलग रहने लगती है और लाली की खूब देखभाल करती है। उसे जंगल में चरा कर लाती, तालाब पर पानी पिला कर लाती, उसका दूध निकालकर कुछ दूध बेच देती और कुछ अपने पास रख लेती। इससे उसे समय पर दो रोटी मिल जाती और वह उन्हें दूध के साथ खा लेती। दुलारी खाना खाते हुए सोचती है, ना बेटा काम आया और ना बहू, बस लाली के कारण ही समय पर दो रोटियां नसीब हो जाती हैं। दुलारी जब से अलग होकर रहने लगी थी, उसकी बहू मीना की आंखें हमेशा उसी पर लगी रहती थी।
मैं तो सोचती थी कि बुढ़िया भूखी प्यासी रहेगी तो खुद ब खुद निकल लेगी, पर यह तो जड़ पकड़ कर बैठ गई है। जरा देखूं तो आखिर बुढ़िया कर क्या रही है।
यही सोचकर मीना खिड़की से झांक कर दुलारी को देखने लगती है। उस समय दुलारी मुन्नी से हंस हंस कर बातें कर रही थी और दोनों बकरी के दूध से बनी खीर की दावत भी उड़ा रही थी।
दादी, खीर तो बड़ी अच्छी है।
अरे अच्छी क्यों ना होगी, लाली के दूध में जो बनी है। जब तक घर में लाली है मेरी तो रोज ऐसे ही दावत उड़ेगी। <laughs> यह सुनकर मीना को तो जैसे बिजली का करंट ही लग जाता है। उसका दिमाग झंझना उठता है और वह खुद से कहती है,
हाय राम, बुढ़िया तो बड़ी चालाक निकली। कहती थी मैं तो लाली के सहारे गुजारा कर लूंगी। खूसट कहीं की, देखो तो कैसे चट्टे उड़ा रही है। लगता है अब तो बकरी का भी बंटवारा करना पड़ेगा।
यह सोचकर मीना बेचैन सी हो उठती है और फिर अचानक ही अशोक पर बरसना शुरू कर देती है।
सुनो जी, मुझे बकरी का बंटवारा चाहिए। हाँ, तुम्हारी माँ क्या लाट साहब की बेटी है जो अकेले अकेले बकरी का सारा दूध पिएंगी?
अरे तो क्या अब माँ से बकरी भी छीन लूं? रहम करो मीना, बेचारी माँ किसी तरह लाली के सहारे गुजारा कर लेती हैं।
आप भले कुछ कहें, पर लाली का बंटवारा तो होकर ही रहेगा। हाँ,
अशोक मीना को मनाने की बड़ी कोशिश करता है, मगर वह अपनी जिद से टस से मस नहीं होती। हार कर दुलारी खुद ही बंटवारे को तैयार हो जाती है और कहती है, बहू, अगर लाली का बंटवारा ही चाहती हो तो सुनो, मुझे मंजूर है। आज से लाली एक एक हफ्ते के लिए हम दोनों के पास रहेगी। इस तरह दुलारी मजबूर होकर लाली का बंटवारा कर देती है और हफ्ते भर का समय पूरा होते ही मीना लाली के गले में पड़ी रस्सी को खींचते हुए बकरी को अपनी तरफ ले जाती है। लाली को अपनी तरफ वाले हिस्से में खूंटे से बांधते हुए कहती है,
अब देखती हूँ कि बुढ़िया कैसे खीर की दावत उड़ाती है। इसका दूध बेचकर खाना मिल जाता था, पर अब दूध ना होगा तो देखना रोटी के सूखे टूक के लिए भी तरस जाएगी। <laughs>
मीना दूध के लालच में बकरी को अच्छा खिलाती पिलाती है, मगर जब दूध देने की बारी आती है तो लाली नखरे कर जाती है। उसके थनों से एक बूंद दूध नहीं उतरता। मीना गुस्से में कहती है,
कमबख्त को चारा खिलाया, पानी पिलाया और अब दूध देने की बारी आई तो देखो कैसे नखरे कर रही है। प्यार से दे या मार से, दूध तो तुझे देना ही पड़ेगा।
यह कहकर मीना एक डंडा उठाकर बकरी को पीटने लगती है। लाली की यह हालत दुलारी से बर्दाश्त नहीं होती। वह मीना से कहती है, बहू, यह क्या कर रही है? मत मार लाली को, मेरा मन दुखता है।
अब यह एक हफ्ते के लिए हमारी है, हम इसके साथ कुछ भी करें, तुमको क्या?
उस दिन के बाद मीना लाली को चारा पानी ही देना बंद कर देती है और लाली भूख से तड़पकर मरने लगती है। उसकी यह हालत देखकर दुलारी की आंखों में आंसू आ जाते हैं। वह सोचती है, कुछ भी क्यों ना करना पड़े, अब तो लाली को इस डायन बहू के हाथों मरने से बचाना ही होगा। यही सोचकर दुलारी अचानक से पागलों जैसी हरकत करने लगती है और हवा में हाथ हिलाते हुए बड़बड़ाने लगती है, आ गए आप, बड़े दिनों बाद सुधली, शायद भूल गए थे हमें।
दादी, दादी, तुम किससे बातें कर रही हो?
दिखाई नहीं देता क्या? मैं तुम्हारे दादा से बात कर रही हूं और क्या। यह सुनकर मुन्नी चौंक जाती है और दौड़ते हुए मीना के पास जाती है और कहती है,
अम्मा जल्दी चलो, देखो दादाजी की आत्मा आई है और दादी उससे बातें कर रही है।
यह सुनकर मीना भी आश्चर्य में पड़ जाती है। उसे भी लगता है कि शायद दुलारी सच में ही उसके ससुर की आत्मा से बातें कर रही है। क्या कहा जी, बहू बकरी का दूध पिएगी तो मर जाएगी, इसीलिए हमारी बकरी दूध देने से मना कर रही है। यह तो लाली हम पर एहसान कर रही है जी। मैं तो कहूँ लाली भले अब मर जाए, पर हमारी बहू पूरे सौ बरस जिए। हाँ। यह सुनकर मीना एकाएक अपने किए पर पछताने लगती है और सोचती है,
मैं भी कितनी कठोर हूँ, जो मेरा भला सोचते हैं मैं उन्हीं के साथ बुरा कर रही हूँ, पर अब बिल्कुल नहीं करूँगी, ना ना।
यही सोचकर मीना लाली को तुरंत चारा पानी देती है और साथ दुलारी को भी गले से लगा लेती है। यह देख अशोक और मुन्नी गदगद हो उठते हैं। फिर कुछ दिन बाद जब दुलारी उसे सच बताती है तो वह अपनी सास की अक्लमंदी पर खूब हंसती है। कोमल को सूरज ढलने के बाद बहुत कम दिखाई देता था। ये बीमारी उसे बचपन से ही थी। शादी की उम्र हो गई मगर वह ठीक नहीं हुई।
मम्मी, मैं शादी नहीं करूँगी, अगर कोई सच्चाई के साथ मुझे अपनाता है तो ठीक है।
लेकिन बेटी, सच्चाई जानकर कौन तुमसे शादी करेगा?
बेटी, एक अच्छे लड़के का रिश्ता आया है, बात पक्की होने दो, हम सब सच बता देंगे, मगर तब तक तुम चुप रहोगी। हाँ। कोमल के पिताजी मदन उसकी माँ विमला से बोले,
देखो जरा कोमल का ख्याल रखना, लड़के वालों को कुछ पता ना चले।
तो आपने उन्हें शाम को क्यों बुलाया? दिन में भी तो बुला सकते थे।
अरे भाग्यवान, जब उनके पास समय होगा तभी तो आएंगे।
उमेश अपने परिवार के साथ कोमल को देखने आया। कोमल, सबको चाय दो।
अरे बेटा, उधर कहां चाय दे रही हो, ये लोग इधर हैं।
अरे लड़की तो बहुत सुंदर है, मगर ये चाय के कप उधर क्यों दे रही है?
अ, अजी, वो पहली बार कोई लड़का देखने आया है, उसे घबराहट हो रही है। वैसे भी ये बहुत शर्मीली है, किसी के सामने जाने से शर्माती है, लेकिन मेरी बेटी बहुत ही संस्कारी और पढ़ी लिखी है।
कोई बात नहीं, ऐसा होता है। हमें कोमल बहुत पसंद है, जल्दी ही हम शादी की तारीख निकलवाते हैं।
शादी की शुभ घड़ी भी आ गई। विदा होते समय वह अपनी सास के गले मिलकर रोने लगी। मैं इधर हूँ कोमल, वो तेरी सास हैं। समधन जी, मायका छोड़ने का दुख ऐसा ही होता है, कुछ नहीं दिखाई देता। मेरी बच्ची को रोते रोते ये भी नहीं दिख रहा कि मैं इधर हूँ।
मैं समझ सकती हूँ, आप चिंता मत करो, मैं इसे अपनी बेटी की तरह रखूंगी। कोमल ससुराल आ गई। दिन की रस्में तो सकुशल निपट गईं। अपने कमरे में जाकर वह सोचने लगी कि क्या उमेश से सब कुछ छुपाना सही रहेगा।
नहीं, मुझे अपनी जिंदगी की शुरुआत सच बताकर करनी चाहिए। मुझे उमेश से कुछ नहीं छुपाना चाहिए।
कोमल, तुम खुश तो हो ना इस शादी से?
मैं खुश हूँ, लेकिन मैं आपसे कुछ कहना चाहती हूँ।
मुझे कुछ नहीं सुनना। तुम खुश हो, मुझे और कुछ नहीं चाहिए।
अगले दिन मुंह दिखाई की रस्म थी। रमा ने कहा,
कोमल, वो तुम्हारी अलमारी में मैंने लाल रंग की साड़ी रखी है, उसे पहनकर तैयार हो जाना। आज शाम को मोहल्ले की सारी औरतें आएंगी तुम्हारी मुंह दिखाई करने।
हे भगवान, अब लाल रंग का कैसे पता चले? उमेश भी घर में नहीं है, अब मैं किसी से पूछूं भी तो कैसे? उसने बहुत गौर से देखा और जो उसे लाल रंग जैसी साड़ी दिखाई दी उसने पहन ली।
कोमल, जल्दी नीचे आ जाओ बेटा, सब लोग आ गए हैं। अरे ये क्या, मैंने तो तुम्हें लाल साड़ी पहनने के लिए कहा था और तुमने काली साड़ी पहन ली। जी मम्मी जी, वो क्या मम्मी जी वो, मैंने लाल साड़ी पहनने को बोला था ना।
तभी उमेश ने बाहर से आते हुए कहा,
अरे वाह, तुम तो बहुत ही प्यारी लग रही हो काली साड़ी में। अच्छा हुआ जो काली साड़ी पहनी, लाल तो सब दुल्हनें पहनती हैं। माँ, आपकी बहू सबसे खास दिखाई देगी।
मुंह दिखाई की रस्म के बाद कोमल अपने कमरे में आ गई।
उमेश, सुनो, मैं कुछ कहना चाहती हूँ।
मैं कुछ नहीं सुनूंगा। तुमने माँ की बताई साड़ी नहीं पहनी, इस बात को कब तक सोचती रहोगी? अरे सबने तुम्हारी बहुत तारीफ की और अब तो माँ भी बहुत खुश हैं।
कोमल दिन में ही सारा काम निपटाने की कोशिश करती। शाम होते ही उसे डर लगने लगता कि कोई उससे किसी काम के लिए न कह दे।
कोमल, तुम्हारे पापा जी को शुगर है, फिर भी मीठा खाए बिना नहीं मानते। आज खीर के लिए कहा है, इसलिए खीर बना लेना।
उमेश के पिता किशन ने जब खीर खाई तो गुस्से में बोले,
खीर किसने बनाई है?
खीर तो कोमल ने बनाई है।
लगता है इसकी माँ ने कुछ खाना पकाना नहीं सिखाया। अरे ये खीर तो नमकीन है, इसमें चीनी नहीं नमक डाला हुआ है। पापा जी, आप तो बेकार में गुस्सा कर रहे हो। जब उसे पता चला कि आपको शुगर है तो वो बहुत परेशान हो गई। उसने मुझसे कहा कि वो मीठी खीर खिलाकर आपके स्वास्थ्य के साथ खिलवाड़ नहीं कर सकती, इसलिए उसने नमक डालकर खीर बनाई है। आपकी वो बहुत चिंता करती है। अच्छा बेटी, तुम मेरा इतना ख्याल रखती हो, मैंने खामखा तुम्हें डांट दिया, मुझे माफ कर दो बेटी।
कोमल की आंखों में आंसू आ गए और वह अपने कमरे में चली गई।
<laughs>
अरे क्या हुआ, क्यों रोती हो? मैंने सब संभाल तो लिया है ना। अरे कोई बात नहीं, गलती हो जाती है सबसे।
उमेश, मैं तुम्हें कुछ बताना चाहती हूँ।
देखो, मैं कुछ नहीं सुनना चाहता, अब आराम करो, सुबह बात करेंगे।
अगली सुबह कोमल को रमा ने बताया कि शाम को उमेश के मामी मामा और उमेश की बड़ी बहन रीमा आ रही है बच्चों के साथ। उनकी खातिरदारी में कोई कमी नहीं रहनी चाहिए। कोमल बेचारी दोपहर से ही खाने की तैयारी करने लगी।
मम्मी जी सब्जियां बनाकर रख दी हैं, बस रोटी और चावल बनाने हैं। अगर आप कहें तो नाश्ते के लिए पकौड़े भी अभी बनाकर रख लूं। अरे नहीं नहीं, अभी तो पाँच बजे हैं, पता नहीं आने में कितनी देर लगे, अभी से ठंडे हो जाएंगे, साथ के साथ बना देना।
उन्हें आने में सात बज गए। कोमल को दिखाई देना बंद होने लगा। वैसे उसने सभी सामान नीचे उतार कर रख लिया था, मगर पता नहीं कब रमा उन्हें उठाकर ऊपर रख गई। अब शादी के बाद पहली बार मेहमान घर आ रहे थे, पकौड़े बनाने भी जरूरी थे। फिर क्या, बेसन की जगह मैदा, नमक की जगह शक्कर, धनिए की जगह मेथी, जैसे तैसे कर दिए पकौड़े तैयार।
अरे उमेश आ गया ऑफिस से, जरा देख तो अभी कितनी देर लगेगी चाय नाश्ते में।
कोमल, नाश्ता दे आओ।
जरा आप दे दीजिए, मैं अकेले कैसे लगाऊंगी इतना नाश्ता।
उमेश ने सारा नाश्ता लगा दिया।
अरे भाभी, ये चाय है या दूध? लगता है चाय पत्ती डालना भूल गई हो। क्या मैंने चाय पत्ती नहीं डाली?
छी, ये कैसे पकौड़े बनाए हैं तुम्हारी बहू ने दीदी, मुंह का स्वाद भी खराब हो गया। भला ऐसे होते हैं पकौड़े? हमने तो सोचा था कि दो चार दिन ठहर कर आएंगे, पर लगता है ऐसा खाना खिलाकर बहू तो सुबह ही विदा कर देगी हमें। हाँ। रमा ने पकौड़े को तोड़कर देखा तो वह अंदर से मैदे का नजर आ रहा था, उसमें मेथी की खुशबू आ रही थी। थोड़ा सा खाकर देखा तो वो मीठा लगा।
तुम अंधी हो क्या? तुम्हें दिखाई नहीं देता? ये पकौड़े तुमने बेसन के नहीं मैदे के बनाए हैं और इनमें नमक नहीं शक्कर डाली हुई है। ले जाओ सब यहां से उठाकर। लगता है नमक चीनी का अंतर भी नहीं जानती, अंधी कहीं की।
कोमल इतना सुनकर जोर से रोने लगी।
<laughs> रो कर किसे दिखा रही हो? सब कुछ सत्यानाश कर दिया। मम्मी जी, मैं आपको एक सच्चाई बताना चाहती हूँ।
तुम चुप रहो कोमल, मैं बताता हूँ। देखिए, कोमल को रतौंधी नाम की बीमारी है, जिससे उसे शाम होते ही बहुत कम दिखाई देता है।
लेकिन आप ये बात कैसे जानते हो?
मैंने तुम्हें तुम्हारी मम्मी से बात करते हुए सुना था।
मैंने कई बार बताने की कोशिश की, लेकिन आपने मेरी बात ही नहीं सुनी।
इसलिए कि मैंने पहले दिन ही तुम्हें तुम्हारी मम्मी से फोन पर बात करते हुए सुन लिया था।
मैं भी तो इसकी माँ जैसी हूँ। अगर मुझे पता होता तो मैं कभी शाम के बाद उसे कोई काम करने नहीं देती। लेकिन उमेश, ये बात तो तुमने हमें क्यों नहीं बताई?
हाँ माँ, क्योंकि मैं अपनी रतौंधी पत्नी का तमाशा नहीं बनने देना चाहता था। ये तो एक बीमारी है, इस पर अपना कोई वश नहीं है। कोमल बहुत अच्छी है मम्मी, लेकिन कोई उसकी बीमारी को लेकर तमाशा बनाए, ये मुझे पसंद नहीं।
इधर आ पगली, अगर मैं नहीं समझूंगी तो और कौन समझेगा? मैं।